हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Knowledge Area में। आज मैं आप लोगों को हिंदी के ग्रामर, उपसर्ग और प्रत्यय को किस प्रकार से यूज़ किया जाता है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। इस प्रकार प्रत्यय और उपसर्ग बनाने वाले क्वेश्चंस board exam में बहुत बार पूछे गए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से सुनिए। इस एक ही वीडियो में आपको प्रत्यय और उपसर्ग का प्रयोग करना आसानी से आ जाएगा, ठीक है। तो बने रहे हमारे वीडियो में। तो सबसे पहले चलते हैं उपसर्ग। तो उपसर्ग किसे कहते हैं, उसका यूज़ किस प्रकार किया जाता है और पहचानते किस प्रकार है, उसके बारे में मैं आपको बता, बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए, उपसर्ग वे शब्द होते हैं जिनका स्वतंत्र रूप में कोई अर्थ नहीं रहता। उपसर्ग वो शब्द होता है जिसका स्वतंत्र रूप में कोई अर्थ नहीं होता। आप उसे कहीं पर लिख देंगे तो उसका कोई अर्थ ही नहीं होगा, ठीक है। उस, उस शब्द को उपसर्ग कहते हैं, ठीक है। स्वतंत्र रूप में उसका कोई अर्थ नहीं होता, ऐसे शब्द को उपसर्ग कहते हैं। परंतु जब किसी शब्द के पूर्व या सामने में वह जुड़ जाता है, जब किसी परंतु जब किसी शब्द के पूर्व या सामने में उपसर्ग जुड़ जाता है, उपसर्ग शब्द जो है वो किसी शब्द के सामने, मतलब जैसे कि कोई शब्द है मान है, मोल है, हार है, इन शब्द के सामने में अगर वो जुड़ जाता है, शब्द के सामने में वो जुड़ जाता है तो उसे पूर्व में या सामने में जुड़ जाता है तो उससे जो नया शब्द बनता है, उससे एक नया शब्द बनता है और वह एक नया अर्थ प्रकट करता है। तो इस प्रकार बने हुए शब्द को शब्द को उपसर्ग से बना हुआ शब्द कहते हैं। और उसी जो शब्द से मिलकर बनाया जाता है नया शब्द, उसे ही उपसर्ग कहते हैं। सीधे मायनों में उपसर्ग जो शब्द होता है उसका स्वतंत्र रूप में कोई अर्थ नहीं होता, परंतु किसी दूसरे शब्द जो शब्द पूर्ण होता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे हार एक शब्द है, मान एक शब्द है, तो इन शब्द के सामने उपसर्ग आगे में लगता है, हमेशा याद रखिएगा उपसर्ग आगे में लगता है। तो जैसे हार है, मान है, इन सब में पहला जो उप प्रत्यय लगाते हैं, उप उपसर्ग लगाते हैं, उप उपसर्ग लगा देते हैं, तो उप उपसर्ग हार शब्द में लगाते हैं। उप का कोई अर्थ नहीं है शुरुआत में, स्वतंत्र में उप का कोई अर्थ नहीं है। उप मतलब क्या होता है किसी को नहीं पता, लेकिन हार का मतलब पता है कि हार मतलब जो सोने चांदी में बनाया जाता है उसे हार कहते हैं, ठीक है।
जो महिलाएँ पहनती है। लेकिन अगर हम उप, उपसर्ग और हार शब्द को जोड़ते हैं मतलब कि हार शब्द में उप प्रत्यय मतलब कि हार में, हार के पहले उप को जोड़ देते हैं तो ये उप, उपहार बन जाता है, ठीक है? देखिए उपहार बन जाता है। उसी प्रकार अब उपसर्ग में उपसर्ग में मान शब्द जोड़ते हैं, ठीक है? मान शब्द जो है उसमें अब उपसर्ग जोड़ते हैं, मान शब्द के आगे में अब उपसर्ग जोड़ते हैं तो ये बन जाता है अपमान, ठीक है? मतलब कि आपको सीधे इससे शॉर्ट फॉर्म में पता चल जाएगा कि आगे में जुड़ने वाले शब्द को उपसर्ग कहते हैं, ठीक है? आगे में जुड़ने वाले शब्द को उपसर्ग कहते हैं और उपसर्ग किसी दूसरे शब्द के साथ मिलकर एक नया शब्द बनाता है, ठीक है? तो देख लेते हैं, पहले उदाहरण देख लेते हैं। पहला है अनु प्लस शासन, ठीक है? अनु उपसर्ग और शासन शब्द जुड़कर अनुशासन बन गए। इसी प्रकार नी उपसर्ग प्लस वास शब्द जुड़कर निवास बन गए। उसी प्रकार उप उपसर्ग प्लस हार शब्द मिलकर उपहार बन गए। उसी प्रकार अप उपसर्ग प्लस मान शब्द मिलकर अपमान बन गए और अन उपसर्ग प्लस मोल शब्द मिलकर अनमोल बन गए। लेकिन कई ऐसे शब्द भी होते हैं जिनमें उपसर्ग जोड़ने के बाद भी उनका अर्थ नहीं बदलता, जैसे कि भ्रमण, ठीक है, भ्रमण। तो भ्रमण में जब परि उपसर्ग जोड़ते हैं तो यह परिभ्रमण हो जाता है। तो इन दोनों का मतलब ही घूमना होता है, ठीक है। तो कई का अर्थ नहीं बदलता, लेकिन अधिकतम 95 परसेंट का अर्थ बदलता है और सामने में ही उपसर्ग लग, लगाया जाता है किसी शब्द के, ठीक है, अर्थ वाले शब्द के, ठीक है, उसे ही उपसर्ग कहते हैं। अब आते हैं प्रत्यय में। प्रत्यय प्रत्यय क्या किसे कहते हैं और कैस, कैसे उपयोग किया जाता है उसके बारे में आपको बताता हूँ। प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द में, ठीक है, प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पीछे लगते हैं, ठीक है। प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पीछे या बैक साइड, मतलब आपके लिए समझाने के लिए बैक साइड करके इंग्लिश में लिख दिया मैंने, लेकिन पीछे में लगता है। प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पीछे में लगकर एक नया शब्द बनाते हैं और जो नवीन अर्थ प्रकट करता है। प्रत्यय एक बार और पढ़ देता हूँ आप लोगों के लिए। प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पीछे में जुड़कर एक नया शब्द बनाते हैं और नवीन अर्थ प्रकट करते हैं। ऐसे शब्दों शब्दों को प्रत्यय कहते हैं, ठीक है, या उन्हें प्रत्यय कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए आपको बताता हूँ, वाला एक प्रत्यय है, ठीक है, प्रत्यय शब्द के पीछे में लगाया जाता है, ठीक है। उप, एक बार उपसर्ग जो है आगे में लगाया जाता है शब्द के, और प्रत्यय जो है वो पीछे लगाया जाता है शब्द के, ठीक है। तो जैसे वाला एक प्रत्यय है और शब्द है शब्द है गाना, ठीक है, शब्द है गाना, ठीक है, शब्द है गाना और वाला एक प्रत्यय है, ठीक है, शब्द है गाना और वाला एक प्रत्यय है। तो जब गाना के साथ वाला प्रत्यय जोड़ते हैं तो मतलब इसके पीछे में जोड़ेगा, तो गाना के साथ वाला प्रत्यय जोड़ते हैं तो हो जाता है गाना वाला, ठीक है। इसी प्रकार हार प्रत्यय के साथ होन शब्द जोड़ते हैं, हार प्रत्यय के साथ या होन शब्द के साथ हार प्रत्यय जोड़ते हैं, होन शब्द के साथ हार प्रत्यय जोड़ते हैं तो होनहार हो जाता है, ठीक है। इसी प्रकार इया प्रत्यय के साथ छलना जोड़ते हैं या छलना शब्द के पीछे इया प्रत्यय जोड़ते हैं तो छलिया हो जाता है, ठीक है। उसी प्रकार चौथा, चिल्लाना के साथ आहट जोड़, आहट प्रत्यय जोड़ते हैं, चिल्लाना के पीछे आहट प्रत्यय जोड़ते हैं तो चिल्लाहट हो जाती है, ठीक है। चिल्लाना के साथ या पीछे, उसके पीछे प्रत्यय है तो पीछे में जुड़ेगा, आहट प्रत्यय जोड़ते हैं तो चिल्लाहट हो जाता है। उसी प्रकार मरना शब्द के साथ यल, मरना शब्द के साथ यल प्रत्यय जोड़ते हैं तो मरियल हो जाता है, ठीक है, मरियल हो जाता है। यल प्रत्यय मरना के साथ जोड़ते हैं तो मरियल हो जाता है। प्रत्यय शब्द के पीछे लगता है, याद रखिएगा, और उपसर्ग शब्द के आगे लगता है, ठीक है। उपसर्ग का अकेला कोई अर्थ नहीं होता, लेकिन प्रत्यय का अकेला अर्थ होता है, ठीक है। प्रत्यय पीछे लगाया जाता है शब्द के और उपसर्ग शब्द के आगे लगाया जाता है। आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा प्रत्यय और उपसर्ग का प्रयोग। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल Knowledge Area को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.